नमस्कार, exam happy by Jharkhand channel में आपका स्वागत है। तो दोस्तों जुड़ चुका हूं मैं यहां पर आप सभी sahaykadhyapकों के aaklan pariksha की तैयारी को ले। तो आप सभी का aaklan pariksha बहुत जल्द होने वाला है, इसलिए आप सभी तैयारी में जरूर जुड़ लग जाएंगे और जो तैयारी नहीं कर रहे हैं वो भी धीरे धीरे जुड़ने का प्रयास कीजिए, क्योंकि नहीं जुड़ने से यहाँ पर पास होते होते भी आदमी फेल कर जाता है। इसलिए इससे आप इसको छोटे एवज में नहीं लेंगे। ये जो aaklan pariksha है इससे आपको वेतनमान भी मिल सकता है। ये आप दिमाग में नहीं रखेंगे कि ये तो आकलन है, सिर्फ दस परसेंट के लिए हम दे रहे हैं। सरकार का कब दिमाग घूमेगा कोई गारंटी नहीं है। जितने पास रहेंगे उन सभी को वेतनमान दे देंगे और जो पास नहीं रहेंगे उनको वेतनमान नहीं मिलेगा। तो आप जुड़ करके पढ़िए। चलिए दोस्तों, अब एक बात बता दें, यदि आप jharkhandprimmaryteacherniymawli की तैयारी में महसूस कर रहे हैं कि हम नहीं पास कर पाएंगे, महसूस कर रहे हैं कि हम कमज़ोर हैं, महसूस कर रहे हैं कि क्या पढ़ें क्या नहीं पढ़ें, कहाँ जुड़ें, किससे जुड़े, कैसे तैयारी करें जिससे हंड्रेड परसेंट हम पास करें, क्या पढ़ लें, तो ऐसे दिमाग में बहुत सी बातें सभी की चल रही है। तो सभी की जब ऐसी बातें चल रही है तो उन सभी का एक ही इलाज है कि आप अपने टेक्स्ट बुक को पढ़िए, कहीं जुड़िए या न जुड़िए, अपने टेक्स्ट बुक को पढ़ लीजिए, आप पास कर जाइएगा, क्योंकि सफलता इतनी आसान चीज़ नहीं होती, कुछ ना कुछ करना पड़ता है। अब रही बात कि आप अपने टेक्स्ट बुक से संबंधित आधारित प्रश्न को नहीं ढूंढ पा रहे, नहीं पढ़ पा रहे, आपके पास समय नहीं है क्योंकि पारिवारिक हो गए हैं, तो आपके लिए हम यहाँ पर हमारा यूट्यूब टीम काम कर रहा है और सिर्फ और सिर्फ sahaykadhyapk aaklan pariksha पर ही हमारा टीम काम कर रहा है। तो आप सभी को बहुत ही सफिशिएंट मटेरियल, एन सी ई आर टी सारे टेक्स्ट बुक का नोट्स, पीडीएफ मटेरियल और उसी, उसी स्तर का प्रैक्टिस सेट, मॉडल सेट सारा तैयार किया जा रहा है और आपको यहाँ पर दिया जाता है और आप उसे जुड़ करके तैयारी, चाहे आप कहीं भी रहें, कहीं भी कुछ, कुछ करें, शाम को भी आपको समय मिलता है तो आपके व्हाट्सएप पर सारा चीज़ डाला हुआ रहेगा, वहाँ से जा करके आप एक बार पढ़ लीजिए, तैयारी कर लीजिए और उसके बाद देखिए आपका जो है एक सौ एक परसेंट पास होने का गारंटी आपको बनता है। तो आपको जितना नोट्स मटेरियल दिया जाए, जितना वीडियो दिया जा रहा है, बस वीडियो को देख लीजिए, नोट्स को पढ़ लीजिए और दिक्कत है तो बात कर लीजिए nine six three one zero five four two two six पर, यहाँ आपको सारी समस्या का समाधान मिलता रहेगा। तो वीडियो देखने के बाद इस फ़ोन नंबर पर जरूर कॉल करेंगे। तो चलिए चलते हैं।
ऐसा बहुभुज जिसकी सभी भुजाएं समान हो कहलाता है। क्या कहलाता है? ऐसा बहुभुज जिसकी सभी भुजाएं समान हो क्या कहलाता है? देखिए ऐसा ही प्रश्न होगा, खाली देखिए और मारिए, इसलिए तुम याद रखिए, दिमाग में स्पीड बढ़ाना है। तो त्रिभुज कहते हैं तो त्रिभुज किसको कहते हैं? जिसकी तीन भुजा बराबर हो, ठीक है, ये तीन भुजा से घिरा हुआ हो, ठीक है, और तीनों भुजा बराबर हो तो उसको क्या कहेंगे? समबाहु त्रिभुज। तो यहाँ वो नहीं कह रहा है, कह रहा है ऐसा बहुभुज जिसकी सब भुजा बराबर हो, तो वो चतुर्भुज चार भुजा से घिरा हुआ क्षेत्र और सब बराबर हो तो सम चतुर्भुज, कोई नहीं, यानी इसमें का सम बहुभुज क्या होगा? सम बहुभुज। सम का मतलब हो गया बराबर और बहु का मतलब बहुत और भुजा का मतलब भुजा, ठीक है, यानी जिसकी बहुत भुजाएं हो लेकिन सभी भुजा आपस में क्या हो, बराबर हो, समान हो, तो उसको हम लोग सम बहुभुज कहेंगे। इसका राइट आंसर सम बहुभुज है। चलिए अगला है, तीन भुजाओं से घिरी हुई बंद आकृति को क्या कहते हैं? तीन भुजाओं से घिरी हुई बंद आकृति को क्या कहते हैं? त्रिभुज, चतुर्भुज, आयत या वर्ग। इसका राइट आंसर त्रिभुज। आप लोग सभी कोई बना दिए होंगे। कमेंट जरूर करते चलिए कितने प्रश्न आपके सही हो रहे हैं। इसी तरह के प्रश्न आपके एग्जाम में आएंगे हंड्रेड परसेंट, तो आप देखते रहिएगा और सारे नोट्स और पीडीएफ को पढ़ते रहिएगा। और यहाँ पर जो हम तैयारी करवा रहे हैं, जिस मॉडल पेपर का आपका तैयारी चल रहा है, जिस लेवल का आपका एग्जाम में आना है, उसी लेवल का सिर्फ हम आपको प्रैक्टिस सेट दे रहे हैं। तो आप यहाँ पर हमारे साथ चार सौ निन्यानवे रुपया दे करके अवश्य जुड़िएगा, जिससे आपको सारा मटेरियल आपके एग्जाम के जैसा मिलने वाला है और आप एक सौ एक परसेंट तक सफलता प्राप्त करने वाले हैं। तो सफलता प्राप्त करना है तो हमारे साथ जुड़ना पड़ेगा आपको, ठीक है। चलिए, पांच भुजाओं से घिरी हुई बंद आकृति को क्या कहते हैं? त्रिभुज, पंचभुज, षटभुज या सप्तभुज। त्रिभुज मतलब तीन भुजा से बंद आकृति, पंच, पंच माने होता है पांच, यानी पांच भुजा से घिरी हुई बंद आकृति को पंचभुज, षटभुज मतलब छह भुजा से, और सप्तभुज माने सात भुजा से घिरी हुई बंद आकृति को सप्तभुज कहते हैं, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पंचभुज। अगला है एक त्रिभुज, एक त्रिभुज जिसकी तीनों भुजाएं आपस में बराबर हो, एक त्रिभुज जिसकी तीनों भुजाएं आपस में बराबर हो उसे क्या कहते हैं? समबाहु त्रिभुज, समद्विबाहु त्रिभुज, विषमबाहु त्रिभुज या कोई नहीं, ठीक है। तीनों भुजाएं बराबर हो, यहाँ ध्यान दीजिएगा आप क्या कर रहा है, तीनों भुजा बराबर हो, यानी अगर ये सात सेंटीमीटर और ये सात सेंटीमीटर और ये सात सेंटीमीटर, तीनों भुजा जब बराबर होगी तो उसको हम लोग क्या कहेंगे? समबाहु त्रिभुज। समबाहु त्रिभुज, सम माने बराबर और बाहु मतलब भुजा, जिसकी सभी भुजा बराबर हो। तो एक त्रिभुज में तीन भुजा होती है और तीनों भुजा बराबर हो तो उसको हम लोग समबाहु त्रिभुज के नाम से जानते हैं। आगे प्रश्न देखिए, यहाँ नोट्स बनाया हुआ है, जो हमारे से नोट्स परचेज करते हैं उनका यहाँ पर बनाया हुआ है, सॉल्यूशन दिया हुआ रहता है, आप जरूर ले, लेते रहिएगा। एक त्रिभुज की भुजाओं की माप ए बी सात सेंटीमीटर, बी सी सात सेंटीमीटर, सी ए सात सेंटीमीटर है, यह किस प्रकार का त्रिभुज है? समबाहु, विषमबाहु, समद्विबाहु या कोई नहीं। अब देखिए, अब फिगर नहीं देगा, आपको भुजा दे देगा, अब परिभाषा भी नहीं देगा, तो भुजा दे करके, तीनों भुजा का मान दे करके आपको बताना है कि यह किस प्रकार का त्रिभुज है, ठीक है। तो ये भी सात, ये भी सात और ये भी सात, ठीक है। तो तीनों भुजा आपस में क्या है? बराबर है, तो तीनों भुजा बराबर है तो उसको हम लोग क्या कह लेते हैं? समबाहु त्रिभुज कह लेते हैं, इसलिए इसका राइट आंसर समबाहु त्रिभुज हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखिएगा आप लोग। अगला प्रश्न है ए बी तीन सेंटीमीटर, बी सी तीन सेंटीमीटर, सी ए तीन सेंटीमीटर, एक त्रिभुज की भुजा के माप दिया हुआ है, यह कैसा त्रिभुज है? समद्विबाहु, विषमबाहु, समबाहु, कोई नहीं, ठीक है। तो ये कैसा आंसर है? तो ये समबाहु है। कैसा है ये? समबाहु त्रिभुज है, ठीक है। चलिए अगला देखिएगा, एक त्रिभुज जिसकी माप क्रमशः, एक त्रिभुज जिसकी माप क्रमशः सात सेंटीमीटर, ए बी सात सेंटीमीटर, बी सी पाँच सेंटीमीटर, ए सी सात सेंटीमीटर, यह किस प्रकार का त्रिभुज है? ठीक है, ए बी सात, ए सी सात, बी सी पाँच, मतलब दो को भुजा क्या हो रहा है, बराबर हो रहा है। जैसे यहाँ पर अगर हम देखेंगे इस तरह का बनाएंगे तो ये मान लीजिए सात सेंटीमीटर, ये मान लीजिए सात सेंटीमीटर, ये मान लीजिए पाँच सेंटीमीटर, तो इसमें क्या को भुजा का माप बराबर हो रहा है, ये और ये दो को, ठीक है। तो दो को जब भुजा की माप बराबर हो तो उसको हम लोग क्या कहते हैं, तो सम, सम मने बराबर और द्वि मने दो और बाहु मतलब भुजा, यानी समद्विबाहु, क्या कहें उसको, समद्विबाहु। और त्रिभुज की बात चल रहा है, इसे समद्विबाहु त्रिभुज हो जाएगा, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला है, जिस त्रिभुज की दो भुजाएं, जिस त्रिभुज की दो भुजाएं आपस में बराबर होती है उसे कौन सा त्रिभुज कहते हैं, समबाहु, विषमबाहु, समद्विबाहु या कोई नहीं। तो देखिए समबाहु मतलब क्या, सब भुजा बराबर, विषमबाहु मतलब क्या, कोई भी भुजा बराबर नहीं, और समद्विबाहु, सम माने बराबर, द्वि मतलब दो और बाहु मतलब भुजा, यानी इसकी दो भुजा बराबर होती है उसको समद्विबाहु हम लोग कहते हैं। ठीक है, चलिए अगला देखते हैं। तो इस तरह से यहाँ पर आपको हम क्लास सिक्स का एक्सरसाइज बारह का सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम दे दे रहे हैं, और यहाँ पर क्लास सिक्स तब लगभग समाप्ति की ओर है, आपको पूरा इसका नोट्स लगभग MATH का सिक्स का हो गया, अब सेवन का स्टार्टिंग होगा, एक दो चैप्टर और है उसके बाद आपके, ठीक है। अब देखिएगा चार सेंटीमीटर, पाँच सेंटीमीटर, पाँच सेंटीमीटर भुजा वाले त्रिभुज का नाम क्या है, तो आप ध्यान दीजिए भुजा का रहा है इसलिए चेक कीजिए कि क्या को भुजा, तो एक और दो ये दोनों आपस में क्या है बराबर, लेकिन तीसरा बराबर नहीं है, तो दो को भुजा बराबर होती है तो उसको हम लोग समद्विबाहु त्रिभुज कहते हैं। ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा समद्विबाहु त्रिभुज। ठीक है, चलिए अगला, जिस यहाँ पर सॉल्यूशन में आपका लिखा हुआ है, जो नोट्स परचेज करते हैं उनका, जिस त्रिभुज के दो भुजा आपस में बराबर होती है उसे समद्विबाहु त्रिभुज भी कहते हैं। ठीक है, चलिए अगला देखिएगा, यहाँ पर बहुत बड़ा प्रश्न है, चार सेंटीमीटर, पाँच सेंटीमीटर और छः सेंटीमीटर भुजा वाले त्रिभुज का नाम क्या है। देखिए एक त्रिभुज है, मान लीजिए एक त्रिभुज है यहाँ पे हम लोगों को दिया हुआ इस तरह का, इसका कितना है, एक है चार सेंटीमीटर, एक है पाँच सेंटीमीटर और एक है छः सेंटीमीटर। तो इसमें त्रिभुज की कोई भी भुजा आपस में बराबर नहीं है, कोई भी भुजा आपस में बराबर नहीं है, तो उसी को हम लोग कहते हैं विषम बाहु त्रिभुज। क्या कहते हैं, विषम बाहु त्रिभुज। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ये बी हो जाएगा, विषम बाहु त्रिभुज के नाम से जानते हैं हम लोग, जिसकी कोई भी भुजा बराबर नहीं हो। ठीक है, लेकिन नीचे नोट्स भी लिखा हुआ है, जिस त्रिभुज की कोई भी भुजा आपस में बराबर नहीं हो उसे विषम बाहु त्रिभुज कहते हैं। ठीक है, चलिए अगला देखिएगा, यहाँ पर seven centimetre, six centimetre, six centimetre, यह किस प्रकार का त्रिभुज है, फिगर देख के बताना है, पहले भुजा का माप देख के बताना था, अब फिगर देख के बताना है। ठीक है, तो ये क्या होगा, देखिए एक है सात सेंटीमीटर, ध्यान से देख लीजिए, एक है सात सेंटीमीटर, फिर छः सेंटीमीटर और फिर छः सेंटीमीटर, तो ये दोनों छः सेंटीमीटर आपस में बराबर है, मतलब दो को भुजा बराबर है, एगो ई जो है बराबर नहीं है। तो जिसका दो को भुजा बराबर रहता है उसको क्या कहते हैं हम लोग, सम दो के लिए द्वि और भुजा के लिए बाहु, यानी समद्विबाहु त्रिभुज कहते हैं। ठीक है, क्या कहते हैं, यहाँ पर जिसकी दो भुजा बराबर समद्विबाहु। अब यहाँ पर कोई भुजा बराबर नहीं हो तो उसको विषमबाहु कहेंगे। तो विषमबाहु के लिए राइट आंसर यहाँ पर क्या होगा, देखिए यहाँ पर दो को बराबर है तो समद्विबाहु, समद्विबाहु कौन हो गया, सी हो गया, सी इसका राइट आंसर हो गया। ओके, चलिए अगला, क्योंकि दो भुजा के माप बराबर है। आगे देखिएगा, यह किस प्रकार का त्रिभुज है, फिगर देख के बताना किस प्रकार का है। तो देखिए एक छः, एक सात और एक आठ, सब अलग अलग है। इसमें क्या है, सब अलग अलग है, सब अलग अलग है तो उसको हम लोग क्या कहते हैं, विषमबाहु त्रिभुज कहते हैं। तो ये इसका राइट आंसर बी हो जाएगा, विषमबाहु त्रिभुज। ठीक है, अब देखिए त्रिभुज का नाम बताइए, फिगर देखे, समबाहु है कि विषमबाहु है कि समद्विबाहु है कि कोई नहीं, क्या है आपको बताना है। ठीक है, तो चलिए इसका मेजरमेंट देखेंगे। तो एक का रहा तीन सेंटीमीटर, एक का रहा चार सेंटीमीटर, एक का रहा पाँच सेंटीमीटर। तो इसकी सभी भुजाओं की माप क्या है, अलग अलग है, कोई भी भुजा एक नहीं है। ठीक है, तो इसी को हम लोग क्या कहते हैं, विषमबाहु त्रिभुज। जिस त्रिभुज की सभी भुजाएं आपस में बराबर नहीं हो, असमान हो, वैसे त्रिभुज को हम लोग यहाँ पर असमान हो तो उसे वैसे त्रिभुज को हम लोग यहाँ पर विषमबाहु त्रिभुज कहते हैं। ठीक है, चलिए अगला देखिएगा। तो देखिए यही सब प्रश्न जो है आपके यहाँ पर त्रिभुज और कोण जो चैप्टर बारह है। अब इसके बाद तेरह चैप्टर हम चलेंगे कल। ठीक है, तेरह चैप्टर है और वो आपका वृत्त से है, तो उसमें कुछ बनाना है हम लोग को, कुछ छोटी मोटी जानकारी दी हुई है, उसी को हम लोग शेयर करेंगे और उसी को देख लेंगे। ठीक है, तो दोस्तों अब आपको बता दें इसी तरह के सारे आपको टॉपिक वाइज, सारे सब्जेक्ट वाइज टॉपिक वाइज यदि आपको नोट्स परचेज करना है और उसका वीडियो देख करके तैयारी करना है, एक सौ एक, एक प्रतिशत सफलता प्राप्त करना है, तो आप जो है वीडियो के अंत तक बने रहिए और यहाँ पर जो है आप जुड़ करके तैयारी कर सकते हैं और अच्छे मार्क ला सकते हैं। वीडियो के अंत तक जुड़े रहें, इसके लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।